Welcome everyone, this is sandeep and you are watching SKD All In One. Guys, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। क्यों? क्योंकि इंडिया का स्ट्रॉन्गेस्ट यूट्यूब चैनल है, राइट? तो गाइस, आज फिर से हम लोग बात करेंगे Future Maker Life Care Private Limited के रिगार्डिंग। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, सोलह सत्रह महीने से बहुत बड़ी प्रॉब्लम चल रही है। कुछ लोग अभी भी कोऑपरेट कर रहे हैं और कुछ भड़काऊ तत्व हैं मार्केट के अंदर में जो एक दूसरे को भड़का रहे हैं, एक दूसरे के बारे, बारे में टिप्पणी कर रहे हैं, एक दूसरे के बारे में भला बुरा बोल रहे हैं, राइट? जो कि अभी ऐसा करने का वक्त नहीं है। अभी वक्त है एकजुट होने का और Neemuch और फतेहाबाद के केस को ख़त्म करने का। राधेश्याम जी को बाहर लाएं और जल्द से जल्द लोगों का पैसा मिले। तो इसी के रिगार्डिंग महावीर पहलवान जी की एक Latest Update मुझे अभी ग्रुप में रिसीव हुई थी। सो मैंने छो-, सोचा कि आप सब लोगों तक इस अपडेट को पहुंचाऊं। तो गाइज़, मैं ज़्यादा ना बोलूं, उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं।
जय हिंद, जय भारत, जय राधेश्याम, जय Future Maker. महिपाल भाई, Neemuch वालों, आप एक कदम चलो, हम आपको दस कदम जीत की तरफ चल के दिखाएंगे और तिरंगा आपके हाथों से ही लहराएंगे। मेरे भाई, ये शुभ घड़ी आपके हाथों से ही लिखी है, इसको अपने मौके को हाथों से जाने मत दो। मेरे भाई, बातों के गिलवे सिकवे हम बाद में भी दूर कर सकते हैं और जिन्होंने आपके लिए कुछ बोला भी है, मैं हाथ जोड़ के महावीर पहलवान देशभक्त आपसे माफी मांगता हूं। किसी भी भाई ने Future Maker परिवार के ने किसी से बोला है तो उसके लिए सबसे पहले मेरी हाथ जोड़ के आपसे विनती है, जीत का परचम लहराना है तो हम सबको एक ताकत होके दिखाना होगा और कानून प्रक्रिया और कानून के ढंग से ही हम राधेश्याम को बाहर लेके आ सकते हैं, अन्यथा हमारी कोई ताकत अगर हम में आपस में फूट पड़ी रहेगी तो नहीं ला सकती। भाई, पैसा इंसान से पैदा होता है, ना कि कोई इंसान पैसे से। हम हमें रोजगार भी देगा और पैसे भी देगा, वो राधेश्याम ही है और वो राधेश्याम ही था और रहेगा। इंसान और इंसानियत दोनों को समझो और तीसरे आदमी की बात को ना मान के मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है, इस काम को जल्दी से जल्दी निपटाओ और जीत का तिरंगा अपने हाथों से लहराओ। Neemuch वाले हो या जम्मू कश्मीर वाले हो या मेरे भाई आसाम वाले हो, उड़ीसा वाले हो, महाराष्ट्र वाले हो, जो भी Future Maker का है सबके हाथ में तिरंगा होना चाहिए। और मैं उस खुशी के दिन को देखने के लिए बेताबी से इंतजार कर रहा हूं। महिपाल भाई, मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, जल्दी से जल्दी इस काम को अपने हाथों से कार्य करें। जय हिंद, जय भारत, जय राधे।
तो गाइज़, जैसा कि आप लोगों ने सुना महावीर जी की अपडेट, कितना पॉजिटिवली उन्होंने ये अपडेट दिया है, उनको अप्रिशिएट करना चाहूँगा मैं। और उन्होंने महावीर सर से रिक्वेस्ट करी है कि आप जल्द से जल्द, क्योंकि आपस में फूट डाल करके कुछ भी नहीं होगा। देखो, जब हमारे यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी उस टाइम में क्या हुआ था, फूट डाली गई थी, फूट डालो और राज राज करो। हिंदुस्तानियों में फूट डाली और अंग्रेज़ों ने यहाँ पे सालों सालों तक राज किया। तो गाइज़ वही चीज़ होगी, अगर एक दूसरे में फूट डले रहेगी तो ये जो प्रॉब्लम चल रही है सालों सालों तक ये रिजॉल्व नहीं हो पाएगी। अगर हम आपस में मिलजुल करके ये सारी चीज़ें करेंगे तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें पूरी हो पाएंगी, राइट। आई होप आपको महावीर जी की अपडेट पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और ज़रूरतमंदों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसी तरीके की Latest Update लेकर के आप लोगों के समक्ष आता रहूँगा। और हाँ, एक चीज़ मैं बार बार आपसे हर वीडियो के एंड में कहता हूँ, बहुत सारे भाई लोग मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर रहे हैं और जो लोग इंस्टा पे फॉलो नहीं कर रहे हैं, मैंने इंस्टा का हैंडल नीचे दिया हुआ है। इंस्टा का हैंडल है S K D underscore all underscore in underscore one. आप वहाँ पे जा कर के मुझे फॉलो कर सकते हैं। आपको Latest Update मेरी लाइफस्टाइल से रिलेटेड, मैं क्या करता हूँ, सारी चीज़ों से रिलेटेड वहाँ पे मिलेगी। और लेटेस्ट सेल्स फनल सीरीज़ वहाँ पे चल रही है। जो भी लोग डायरेक्ट सेलिंग या किसी भी सेल्स इंडस्ट्री से हैं तो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा, आप वहाँ पे जा कर के चेक कर सकते हैं, राइट। तो गाइज़ मैं आज की वीडियो को यहीं पे ओवर कर रहा हूँ। ओवर करने से पहले बहुत सारे भाई मेरे से पूछते हैं कि आप क्या करते हो। तो guys I am in the field of direct selling और सबसे बड़ी बात, घर पे रहते हुए डायरेक्ट सेलिंग करता हूँ। और कल मैंने इसी टॉपिक पर वीडियो बनाया हुआ, इंस्टाग्राम के ऊपर आप जाके चेक कर सकते हैं कि घर पे रहते हुए आप डायरेक्ट सेलिंग कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और मैंने घर पे रहते हुए डायरेक्ट सेलिंग करके एक साल दस दिन के अंदर मैं कैसे 19 लाख का रेवेन्यू जनरेट किया है, जानना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, इंस्टाग्राम पे जाएं, चेक करें। अपना व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा, मैं किस कंपनी के साथ काम कर रहा हूँ, मैंने अचीवमेंट ली है, वो एक्चुअल में ली है या नहीं ली है। बोलते बहुत सारे लोग हैं लेकिन दिखाते बहुत कम लोग हैं। तो गाइज़ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा भी और मैं बोलता भी हूँ, 19 लाख प्लस अचीवमेंट हो चुकी है। सबसे बड़ी बात, घर में रहते हुए। जानने के लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं। वीडियो यहीं पे ओवर कर रहा हूँ। Thank you so very much. इसी तरीके से सपोर्ट बनाए रखिए, बहुत ज़बरदस्त अपडेट लेकर के मैं आप लोगों के समक्ष आता रहूँगा। I love you all guys. जय हिंद, वंदे मातरम।